हाय गाइस मैं हूं Anushka and welcome back to fun with cooking. आज हम बनाने जा रहे हैं Maggi patty. ये एक टेस्टी recipe है फॉर स्नैक टाइम। देख सकते हैं कि ये कितना क्रिस्पी, क्रंची और गोल्डन ब्राउन लग रहा है। तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो गाइस patty बनाने के लिए आपको जो ingredients चाहिए वो है आलू, और फिर उसके बाद आपको मसाले के लिए जो ingredients चाहिए वो है black pepper, oregano, chilli flakes, Kashmiri mirch, Garam masala and salt. और फिर आपको चाहिए Chaat masala and one sachet of Maggi taste maker. फिर यहाँ पे हमने 2 पैकेट Maggi लिए जिसे हमने हाथ से चूरा कर लिया है, थोड़ा सा Bread crumbs, और उसके बाद यहाँ पे हमने एक slurry बनाई है Cornflour, Maida, 1 sachet of Maggi taste maker और Dum Aloo masala डाल के। गाइस इसके जो भी मेजरमेंट्स है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले हम आलू में Bread crumbs और सारे मसाले डालकर एक मिक्सचर तैयार कर लेंगे। तो गाइस हमारा मिक्सचर यहाँ पे तैयार है। तो patty बनाने के लिए आपको इतनी बड़ी लोई चाहिए और उसे आपको नॉर्मल टिक्की के शेप के साइज़ में बनाना है। आप साइज़ और शेप को अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं। यहाँ पे हमारी सारी patty बन के तैयार है। फिर हम उसको हमारे slurry में डिप करेंगे और उसके बाद हमें उसे अपने Maggi जो क्रश किया है हमने उसमें कोट करना है। तो गाइस ऐसे हम हमारी सारी patty कोट कर लेंगे। दूसरी तरफ हमने कढ़ाई पे तेल गरम होने के लिए छोड़ दिया है। तो गाइस अभी हम एक एक करके हमारी Maggi patty तलेंगे। कम से कम हमें उसे मीडियम टू हाई फ्लेम में तलना है। तो गाइस ये यहाँ पे रेडी हो चुका है। अभी आप इसे निकाल कर बाकी सारी Maggi patty ऐसे तल लीजिए। तो गाइस यहाँ पे हमारा Maggi patty बनके तैयार है। यहाँ पे हमने उसे हरी चटनी के साथ सर्व किया है। आप चाहे तो किसी और चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी स्नैक्स है। Do like share subscribe to the channel. Thanks for watching. Bye bye guys.